झारखंड के Koderma में एक इमाम की हत्या के बाद आजाद समाज पार्टी ने जमशेदपुर में जमकर प्रदर्शन किया। ऐसे आरोप लगाए जा रहे हैं कि बाइक से मामूली टक्कर होने के बाद इमाम की मॉब लिंचिंग कर दी गई। इस मुद्दे पर आजाद समाज पार्टी चीफ चंद्रशेखर आजाद ने कड़ी कार्रवाई की मांग की है। चंद्रशेखर ने मृतक के परिवार के लिए सरकारी नौकरी की भी मांग की है। चंद्रशेखर आजाद ने प्रदर्शन से जुड़ी कुछ तस्वीरें एक्स पर यानी ट्विटर पर शेयर करते हुए लिखा कि झारखंड के Koderma जिले में मस्जिद के इमाम मौलाना शहाबुद्दीन जी की मॉब लिंचिंग कर हत्या करने की घटना दुखद तो है, इसके साथ ही दंडनीय भी है। अभी इस घटना के विरोध में आजाद समाज पार्टी की जमशेदपुर यूनिट द्वारा प्रदर्शन किया गया है। अगर न्याय नहीं मिला तो हम पूरे प्रदेश में न्याय दिलाने के लिए विरोध प्रदर्शन करने को मजबूर हो जाएंगे। आजाद ने आगे कहा कि मैं झारखंड के सीएम से मांग करता हूं कि इस लिंचिंग में शामिल दोषियों को सख्त से सख्त सजा दिलाई जाए और मृतक मौलाना शहाबुद्दीन जी के परिजनों को 50 लाख मुआवजा आश्रित को सरकारी नौकरी दी जाए। 1 जुलाई 2024 को भारतीय न्याय संहिता बीएनएस 2023 कानून पूरे देश में लागू हुआ है। झारखंड CM को Koderma मॉब लिंचिंग में जान गंवाने वाले मरहूम मौलाना शहाबुद्दीन के दोषियों के विरुद्ध बीएनएस की धारा 103(2 के तहत कार्रवाई करें। वहीं अगर पूरे मामले पर नजर डालें तो ऐसा दावा किया जा रहा है कि शहाबुद्दीन की बाइक से अनीता देवी नाम की महिला की टक्कर हो गई थी। अनीता देवी को चोट आई थी। इसके बाद स्थानीय लोग वहां जुटे और उन्होंने शहाबुद्दीन को लाठियों से पीटना शुरू कर दिया। उधर एआईएमआईएम ने भी गंभीर आरोप लगाए हैं, उसने भी कार्रवाई की मांग की है। हालांकि पुलिस ने मॉब लिंचिंग के एंगल से इनकार कर दिया है। इस मामले को लेकर चंद्रशेखर आजाद ने खुले तौर पर कह दिया है कि अगर उचित कार्रवाई नहीं की गई तो हम पूरे प्रदेश में विरोध प्रदर्शन करेंगे और न्याय दिलाने के लिए ये जरूरी हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के बाद अब चंद्रशेखर आजाद देश के सभी राज्यों में जहां पर दलितों, मुस्लिमों, अल्पसंख्यकों के साथ अत्याचार होते हैं, अब चंद्रशेखर आजाद ने आवाज उठाने शुरू कर दिए हैं और यही वो बड़ी वजह है कि उनकी लोकप्रियता और भी ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।